मेरी भव बाधा हरो Radha नागर जोई, जातन की झाई परे श्याम हरित दुति होई। राधा अष्टमी के दिन भगवान श्री कृष्ण और Radha रानी की पूजा करने के बाद उनके सामने शुद्ध घी का एक दीपक जलाकर इस मंत्र का 108 बार जप करने से भगवान श्री कृष्ण और Radha रानी की अखंड भक्ति प्राप्त होती है और इससे बढ़कर संसार में कोई और दूसरी वस्तु नहीं, क्योंकि जिसे भगवान श्री कृष्ण और Radha रानी की भक्ति प्राप्त हो जाती है फिर उसके लिए इस धराधाम पर कुछ भी अप्राप्य नहीं रह जाता, कुछ भी दुर्लभ नहीं रह जाता। इसलिए राधा अष्टमी के दिन इस मंत्र का कम से कम 108 बार जप जरूर करना चाहिए। बाकी आपकी अपनी श्रद्धा, जितना हो सके इस मंत्र का जप कीजिए। जय माता रानी दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपसे बात करने वाली हूँ राधा अष्टमी व्रत के बारे में, जो कि 23 सितंबर 2023 शनिवार के दिन रखा जाएगा। वैसे अष्टमी तिथि का प्रारंभ 22 सितंबर को ही हो जाएगा दोपहर में एक बजकर पैंतीस मिनट पर, और अष्टमी तिथि समाप्त होगी 23 सितंबर को दोपहर में बारह बजकर सत्रह मिनट पर। और शास्त्रों के अनुसार भगवान श्री कृष्ण का जन्म आधी रात में 12 बजे हुआ था और Radha रानी अवतीर्ण हुई थी 12 बजे दोपहर में। भाद्रपद मास की शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि को दोपहर में 12 बजे Radha रानी ने अवतार लिया था और तभी से प्रत्येक वर्ष Radha रानी का जन्मोत्सव मनाया जाता है पूरे धूमधाम से। अब देखिए, वैसे तो जन्माष्टमी का पर्व पूरे भारतवर्ष में मनाया जाता है, जहाँ पर भी सनातन धर्म के लोग रहते हैं हर जगह जन्माष्टमी मनाई जाती है, भगवान श्री कृष्ण का जन्मोत्सव मनाया जाता है। लेकिन Radha रानी का जन्मोत्सव बहुत कम ही लोग जानते हैं। लेकिन शास्त्रों में ऐसा कहा गया है कि अगर आप जन्माष्टमी मनाते हैं और राधा अष्टमी नहीं मनाते हैं, मतलब Radha रानी का जन्मोत्सव नहीं मनाते हैं, तो कृष्ण जन्माष्टमी का संपूर्ण फल आपको नहीं मिलता है। जन्माष्टमी का संपूर्ण फल हमें तभी प्राप्त होता है जब हम राधा अष्टमी मनाते हैं, क्योंकि भगवान श्री कृष्ण की जो प्रिया है वो Radha रानी है और भगवान श्री कृष्ण को पूर्ण करती है Radha रानी। तो जन्माष्टमी के व्रत को पूर्ण करने वाला व्रत होता है राधा अष्टमी का व्रत। तो अगर आप जन्माष्टमी का व्रत धारण करते हैं तो आपको राधा अष्टमी का व्रत भी जरूर करना चाहिए। और बात करें कि 23 सितंबर को Radha रानी की पूजा, Radha रानी का जन्मोत्सव मनाने का शुभ मुहूर्त क्या होगा, तो देखिए दोपहर में 12 बजे से दोपहर एक बजकर तीस मिनट तक Radha रानी की पूजा का और उनके जन्मोत्सव मनाने का सबसे शुभ मुहूर्त है। इस समय में भगवान श्री कृष्ण और Radha रानी का संयुक्त रूप से अभिषेक करने के बाद आप विधि विधान से उनकी पूजा करते हैं। और अब बात करें व्रत के नियम और पूजा विधि के बारे में, तो देखिए अगर आप राधा अष्टमी का व्रत धारण करना चाहते हैं तो सूर्योदय काल में सुबह जल्दी उठकर स्नान कर लीजिए। स्नान करने के बाद भगवान सूर्यदेव को जल देने के बाद अपने घर के मंदिर में श्री Radha रानी और भगवान श्री कृष्ण की आपको विधि विधान से सुबह पूजा करके और फिर उनके सामने आपको अपने व्रत का संकल्प लेना है। अगर आप व्रत करते हैं तो संकल्प लेना अत्यंत आवश्यक है। तो हाथ में जल और पुष्प लेकर व्रत का संकल्प ले लीजिए कि आप भगवान श्री कृष्ण और Radha रानी की कृपा की प्राप्ति के लिए, उनकी प्रसन्नता के लिए इस व्रत को धारण कर रहे हैं। इसके बाद जिस प्रकार से आप प्रतिदिन पूजा करते हैं अपने घर में, उस प्रकार से सभी देवी देवताओं की अपने घर के मंदिर में पूजा कर लीजिए। अच्छा, एक और चीज़, जैसे कि आपके घर में भगवान श्री कृष्ण और Radha रानी का विग्रह है, तो जिस प्रकार से आप प्रतिदिन सुबह पूजा करते हैं तो सुबह की पूजा बिल्कुल उसी प्रकार से होगी जिस प्रकार से आप प्रतिदिन करते हैं। जैसे कि भोग लगाते हैं या फिर स्नान कराते हैं, उन्हें वस्त्र इत्यादि अर्पित कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें जिस प्रकार से आप प्रतिदिन करते हैं बिल्कुल उसी प्रकार से की जाएंगी। दोपहर में विशेष पूजा होती है, ठीक है, तो इस बात का ध्यान रखिए। ऐसा ना हो कि सुबह से आप बिल्कुल Radha रानी को ऐसे ही छोड़ दें कि दोपहर में हम पूजा करेंगे। सुबह की पूजा जिस प्रकार से आप प्रतिदिन करते हैं उस प्रकार से कर लीजिए। दोपहर में 12 बजे बिल्कुल अच्छी तरीके से विधि विधान से पूजा होती है और इस समय Radha रानी का पंचामृत से अभिषेक किया जाता है। तो दूध, दही, घी, शहद, शक्कर, ये पांचों चीज़ें एकत्र करके रखिए और 12 बजे शुभ मुहूर्त में आप Radha रानी का अभिषेक करेंगे, फिर उन्हें वस्त्र इत्यादि अर्पित करेंगे, उनका श्रृंगार करेंगे। इसके बाद धूप, दीप, पुष्प इत्यादि अर्पित करके उनकी पूजा करेंगे। अब देखिए, संयुक्त रूप से Radha रानी और श्री कृष्ण की पूजा होती है। तो अगर आपके पास ठाकुर जी हैं, जैसे कि लड्डू गोपाल जी के स्वरूप में है ठाकुर जी, या फिर युगल जोड़ी है आपके पास, जो भी स्वरूप आपके पास Radha रानी और श्री कृष्ण का है, दोनों की संयुक्त रूप से पूजा कीजिए, दोनों का अभिषेक साथ में कीजिए और फिर भगवान श्री कृष्ण और Radha रानी का संयुक्त रूप से पूजन करने के बाद उन्हें भोग अर्पित कीजिए। भोग आप अपनी इच्छा के अनुसार, अपने सामर्थ्य के अनुसार मिठाइयों का लगा सकते हैं, फलों का लगा सकते हैं, कचौड़ी बनाकर लगा सकते हैं। अरबी की सब्जी Radha रानी को बहुत प्रिय है तो अरबी की सब्जी जरूर आप बनाइए। इसके अलावा भी जो भी आपसे हो सकता है आप Radha रानी के लिए, भगवान श्री कृष्ण के लिए भोग में बनाकर उन्हें भोग अर्पित कीजिए। और हाँ, भगवान श्री कृष्ण को पीले पुष्प प्रिय हैं तो Radha रानी को लाल पुष्प प्रिय हैं। तो Radha रानी के लिए आप गुलाब के फूलों का हार लाकर पहना सकते हैं, चाहे तो कमल के पुष्प अर्पित कर सकते हैं या फिर कोई भी लाल पुष्प Radha रानी को अर्पित कीजिए। भगवान श्री कृष्ण को पीले पुष्प अर्पित कीजिए। विधि विधान से दोनों की पूजा करने के बाद आप मंत्रों का जप कर सकते हैं। और अब बात करें कि आज किन मंत्रों का जप करना चाहिए, तो देखिए, शास्त्रों के अनुसार अगर भगवान श्री कृष्ण की कृपा पानी हो तो Radha रानी के नाम का जप करना चाहिए, Radha रानी के मंत्र का जप करना चाहिए। और अगर आप Radha रानी की कृपा पाना चाहते हैं तो भगवान श्री कृष्ण के नाम का और मंत्र का जप करना चाहिए। ऐसे में आज राधा अष्टमी है तो Radha रानी की कृपा की प्राप्ति के लिए ओम क्लीम कृष्णाय नमः इस मंत्र का जप करना चाहिए। किसी भी प्रकार की आपकी मनोकामना हो, धन प्राप्ति की हो, संतान प्राप्ति की हो, मन चाहा जीवन साथी पाना चाहते हैं, अपने जीवन में अपने परिवार में खुशियां लाना चाहते हैं, दाम्पत्य जीवन को सुखी बनाना चाहते हैं, मतलब कोई भी आपकी कामना हो, किसी भी प्रकार का आकर्षण आप चाहते हैं, मतलब अपने रूप में सौंदर्य में आकर्षण चाहते हैं, तो हर प्रकार की कामना को पूर्ण करने के लिए ओम क्लीम कृष्णाय नमः इस मंत्र का जप कीजिए अधिक से अधिक संख्या में। आप चाहें तो सिर्फ 108 बार भी कर सकते हैं या फिर आप अधिक से अधिक संख्या में भी कर सकते हैं, या फिर ऐसा भी कर सकते हैं कि आज पूरे दिन चलते फिरते उठते बैठते मन में समाहित कर लीजिए इस मंत्र को और ऐसा सोच लीजिए कि आपकी सांसों के साथ ये मंत्र चल रहा है। इस प्रकार से ओम क्लीम कृष्णाय नमः, ओम क्लीम कृष्णाय नमः पूरे दिन जप कीजिए।
कोई भी वस्तु जो आप पाना चाहते हैं इस मंत्र के द्वारा आप पा सकते हैं। और हाँ, सुहागिन स्त्रियां या कुंवारी कन्याएं Radha रानी को सुहाग की सामग्री अवश्य अर्पित करें। आज के दिन Radha रानी को सुहाग की सामग्री अर्पित करने से, विधि विधान से उनकी पूजा करने से, उन्हें गुलाबी वस्त्र अर्पित करने से आपके जीवन में सौभाग्य की वृद्धि होती है। सुख समृद्धि संतान की कामना है वो भी पूर्ण होती है। मन चाहे जीवन साथी की कामना है तो Radha रानी को इस प्रकार से पूजा करके सुहाग की सामग्री अर्पित करके उनसे प्रार्थना कीजिए। निश्चित ही मन चाहे जीवन साथी की, योग्य जीवन साथी की, शीघ्र विवाह की और सुखी दाम्पत्य की हर प्रकार की कामना Radha रानी की कृपा से पूर्ण हो जाती है। और हाँ, अगर आपके घर के आसपास कहीं पर भी भगवान श्री हरि विष्णु का मंदिर है या फिर भगवान श्री कृष्ण का मंदिर है, राधे कृष्ण का मंदिर है या फिर सीताराम का मंदिर है, मतलब नारायण स्वरूप में कोई भी मंदिर अगर आपके घर के आसपास है तो वहाँ जाकर दीपदान अवश्य करना चाहिए। आज के दिन किसी मंदिर में, विष्णु मंदिर में विशेषकर अगर आप दीपदान करते हैं तो Radha रानी की कृपा आपको प्राप्त हो जाती है। युगल सरकार का यानी कि भगवान श्री कृष्ण और Radha रानी का ध्यान करके श्री कृष्ण भगवान को बांसुरी अर्पित करते हैं अगर आप, तो आपके जीवन में कोई भी परेशानी हो जो बहुत समय से है लेकिन दूर नहीं हो पा रही है तो दूर हो जाती है। और हाँ, बांसुरी अर्पित करते समय आपको इस मंत्र का जप करना है, ओम Radha वल्लभाय नमः, ओम Radha वल्लभाय नमः, ओम Radha वल्लभाय नमः। इस मंत्र का कम से कम 108 बार या फिर 5 या 7 मिनट, 10 मिनट, जितना समय भी आपके पास हो अपने समय के अनुसार यथासंभव जप कीजिए। फिर भगवान श्री कृष्ण और Radha रानी का ध्यान करके उनसे प्रार्थना कीजिए कि आपके जीवन में जो परेशानियां हैं समाप्त हो जाएं, जो भी आपसे जाने अनजाने में गलतियां हुई हैं उनके लिए क्षमा प्रार्थना कर लीजिए। आज बहुत अच्छा दिन है, बहुत शुभ दिन है। आज के दिन भगवान श्री कृष्ण और Radha रानी का ध्यान करके आप जो भी मांगेंगे सब मिल जाता है। बस विश्वास होना चाहिए, श्रद्धा होनी चाहिए और अपार भक्ति होनी चाहिए। और अब बात करें कि अगर आप व्रत धारण कर रहे हैं तो व्रत आपको किस प्रकार से करना है। देखिए, अगर आप व्रत कर रहे हैं राधा अष्टमी का तो वैसे तो इस व्रत में आप पूरे समय 24 घंटे का जो समय होता है उतने समय तक का व्रत कर सकते हैं, जैसे कि आज सूर्योदय से अगले दिन सूर्योदय तक। लेकिन अगर आप इतना नहीं कर पाते हैं तो आप चाहें तो सुबह जैसे कि आप व्रत धारण कर लीजिए, सूर्योदय के साथ ही आप संकल्प लेकर व्रत करते हैं। इसके बाद 12 बजे जब Radha रानी का जन्म उत्सव मनाते हैं हम लोग, जन्म कराने के बाद जो भी आपने भोग अर्पित किया है प्रसाद स्वरूप आप ग्रहण करके व्रत खोल सकते हैं। या फिर आप चाहें तो दिन भर व्रत रह के शाम के समय सूर्यास्त होने के समय, सूर्यास्त होने के बाद आप फिर से एक बार पूजा आराधना करके भी व्रत खोल सकते हैं। तो आप कितनी देर तक व्रत धारण करना चाहते हैं उसके अनुसार आप व्रत कर सकते हैं। लेकिन अगर आप Radha रानी का अभिषेक पूजन कर रहे हैं तो कम से कम 12 बजे तक तो ज़रूर व्रत धारण करना चाहिए। और अब बात करें कि व्रत निर्जल रहे या फलाहार के द्वारा या फिर जलाहार के द्वारा, तो देखिए ये आपकी अपनी शारीरिक क्षमता पर निर्भर करता है। आप चाहें तो जैसे कि 12 बजे हम Radha रानी का अभिषेक करते हैं, पूजन करते हैं विशेष रूप से, तो उस समय तक आप चाहें तो निर्जल भी रह सकते हैं। और फिर 12 बजे के बाद अभिषेक पूजन करने के बाद आप पंचामृत लेकर और अपना व्रत खोल सकते हैं। और जो भक्त निर्जल नहीं रह पाते हैं वो चाहें तो जल के द्वारा, मतलब फलों का रस लेकर और दूध इत्यादि लेकर जलाहार के द्वारा भी 12 बजे तक रह सकते हैं। और मान लीजिए कि आप जलाहार के द्वारा भी नहीं रह पाते हैं, तब आपको फलाहार के द्वारा भी व्रत धारण कर लेना चाहिए, लेकिन कम से कम 12 बजे तक अवश्य व्रत रहना चाहिए। तो अब आपकी अपनी इच्छा है, आप चाहें तो 12 बजे व्रत खोल सकते हैं या फिर शाम को खोल सकते हैं या फिर अगले दिन भी खोल सकते हैं। ये पूरी तरह से भक्तों की अपनी श्रद्धा पर, अपनी शारीरिक क्षमता पर निर्भर करता है। और अब एक प्रश्न आता है कि Radha रानी को जो सुहाग की सामग्री आपने अर्पित की है उसका क्या करेंगे। देखिए, Radha रानी को जो सुहाग की सामग्री आपने अर्पित की है, आप किसी सुहागिन महिला को दान कर सकते हैं, किसी ब्राह्मणी को दान कर सकते हैं। कुछ चीज़ें आप स्वयं अपने लिए चढ़ाकर अपने पास भी रख सकते हैं। तो ये आपकी अपनी इच्छा है, मतलब आप ज़्यादा चीज़ें चढ़ाकर कुछ चीज़ें दान कर दीजिए और कुछ चीज़ें अपने पास भी रख सकते हैं। तो दोस्तों, ये है आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ आपके लिए उपयोगी होगी। अच्छी लगी हो वीडियो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए। मिलती हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।